वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to R O R by study for civil services, myself Alka Pandey. तो दोस्तों हम देख रहे हैं भारतीय अर्थव्यवस्था और उसमें आज हम देखेंगे कृषि एवं खाद्य प्रबंधन। ठीक है, तो देखिए भारत जैसे विकासशील देश का आर्थिक परिवर्तन मुख्यतः इसके कृषि और सहायक क्षेत्रों के निष्पादन पर निर्भर करता है। ठीक है, भारत में आर्थिक परिवर्तन जो है कृषि पर निर्भर करता है और ये ग्रामीण क्षेत्र में, जो ग्रामीण क्षेत्र है हमारे यहाँ, उसमें आजीविका, रोजगार और राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, भारत में कृषि ही आजीविका का सबसे बड़ा साधन है और जो आपके सत्तर प्रतिशत ग्रामीण जनता है वो आजीविका के लिए कृषि पर निर्भर है। और हमारे यहाँ जो कुल किसान हैं उसमें से बयासी प्रतिशत लघु एवं सीमांत किसान हैं। देखें तो विकास में समावेशिता का उद्देश्य ग्रामीण विकास पर बल देते हुए प्राप्त करना पड़ेगा, जिसको कृषि से बेहतर रूप से प्राप्त किया जा सकता है। सरकार का उद्देश्य किसानों की आय को दोगुना करना है। आय सहायक स्कीम, फसल बीमा, जन संर-, जल संरक्षण, अपशिष्ट प्रबंध प्रबंध तकनीकों से लेकर कृषि विपणन सुधारों तक अनेक उपाय किए जा रहे हैं। ठीक है, कृषि क्षेत्र की बात करें तो पिछले दो वर्षों में इसका तेजी से विकास हुआ है। ठीक है, जो कार्यबल का सबसे बड़ा नियोक्ता है। इसने देश के सकल मूल्यवर्धन यानी जीवीए में अठारह दशमलव आठ प्रतिशत इक्कीस बाईस में अंश के साथ दो हज़ार बीस इक्कीस में तीन दशमलव छः प्रतिशत और इक्कीस बाईस में तीन दशमलव नौ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की। ठीक, तिलहन तथा खाद्य तेलों के उत्पादन, घरेलू आपूर्ति में वृद्धि, चीनी क्षेत्र में किए गए भागीदारी और फसल विविधीकरण बढ़ावा देने के लिए, बाकी आपका सिंचाई प्राकृतिक क्षेत्र में जल संरक्षण के माध्यम से स्थायी कृषि, ठीक है, फसल उत्पादकता, मशीनीकरण आदि में सुधार, ठीक है, इस फसल विविधीकरण को बढ़ावा देने के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य नीति का उपयोग कैसे किया जाए, ठीक है, तो इन सब की चर्चा की गई है। आगे बढ़ते हैं, आगे और देखते हैं इसके बारे में। आगे है पशुपालन, डेयरी तथा मत्स्य पालन सहित संबद्ध क्षेत्र लगातार उच्च विकास वाले क्षेत्रों के रूप में उभर रहे हैं। ठीक है, वर्ष उन्नीस बीस को समाप्त हुए पिछले पाँच वर्षों में पशुधन क्षेत्र आठ दशमलव एक पाँच प्रतिशत की वृद्धि और जैसा कि नवीनतम एस ए एस द्वारा पता चलता है कि यह क्षेत्र किसी परिवारों के समूहों में ए आय का एक स्थिर स्रोत होता है, होता जा रहा है। ठीक है, एक स्कीम देखते हैं, सरकारी योजना, तो सबसे किसान सम्मान निधि, ठीक है, पीएम किसान। तो दोस्तों देखिए इसमें क्या है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान जो है इसने भारत सरकार से सौ प्रतिशत वित्त पोषण के साथ एक केंद्रीय क्षेत्र की यह एक योजना है। ठीक है, केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। ये स्कीम एक दिसंबर 2018 को लागू हुई। इसमें सभी किसान मापदंड के अनुसार अपवाद स्वरूप कुछ को छोड़ करके शामिल हैं।
योजना के तहत सभी भूमिधारक किसान परिवारों को तीन समान किस्तों में प्रत्येक चार महीनों के अंतराल पर दो हज़ार रुपये छः हज़ार रुपये प्रतिवर्ष की सहायता प्रदान की जाएगी। ठीक है, तीन अंतरालों तीन अंतरालों में यानी आपके बारह महीनों में चार चार महीने पर दो दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे और प्रति वर्ष छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे। ये है आपका प्रधानमंत्री कृषि सम्मान निधि। आगे है आपका प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना P M F B Y। तो इसमें है कि भारत में कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय नई दिल्ली द्वारा तेरह जनवरी 2016 को एक नई योजना ये शुरू की गई। ठीक है, राष्ट्रीय बीमा कंपनी ने 2016 से प्रधानमंत्री फसल यो, बीमा योजना में भाग लेना शुरू किया और इसके पिछले पाँच सत्रों के दौरान आठ राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों को कवर किया। आर्थिक समीक्षा के अनुसार देखा जाए तो ये जो P M F B Y है ये मील का पत्थर साबित हुई है। इसमें देश के किसानों को न्यूनतम प्रीमियम राशि पर फसलों पर बीमा प्रदान किया गया है। इसके तहत सा, साल दर साल पाँच दशमलव पाँच करोड़ से ज़्यादा आवेदनों को स्वीकार कर किसानों को योजना का लाभ दिया गया है। आधार की वजह से किसानों को तेज़ी से भुगतान हुआ है और दावे की राशि सीधे उनके बैंक खातों में पहुंचाई गई है। ठीक है, तो ये है आपका प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। आगे बढ़ते हैं। इस योजना के उद्देश्य प्राकृतिक आपदाओं, कीट एवं रोगों के परिणाम स्वरूप अधिसूचित फसल में से किसी की विफलता की स्थिति में किसानों को बीमा कवरेज और वित्तीय सहायता प्रदान करना। ठीक है, इसमें क्या है, प्राकृतिक आपदाएं, कीट और रोगों के परिणाम स्वरूप अगर कोई नुकसान होता है फसलों को तब। तो और कृषि में किसानों की सतत प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए उनकी आय को स्थायित्व देना, किसानों को कृषि में नवाचार, आधुनिक पद्धतियों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना और कृषि क्षेत्र में ऋण के प्रवाह को सुनिश्चित करना। प्राकृतिक आपदाओं, कीटों, बीमारियों के परिणाम स्वरूप फसलों की क्षति की स्थिति में किसानों को वित्तीय सहयोग प्रदान करना। इसमें शामिल फसल कौन-कौन सी हैं? तो रबी, खरीफ, वाणिज्यिक एवं बागवानी फसलें। रबी, खरीफ, वाणिज्यिक एवं बागवानी फसलें शामिल की गई हैं। तो कृषि एवं संबंध क्षेत्र देखते हैं। कृषि जो है भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ मानी जाती है और ये अधिकांश जनसंख्या हमारे यहाँ कृषि पर ही आश्रित है। ठीक है, हमारे यहाँ आय का जो मेन सोर्स है वो कृषि है। आज भी भारतीय कृषि भारत के सकल रोजगार का आधा, समग्र राष्ट्रीय आय में लगभग एक बटा छः, पंद्रह से अट्ठारह प्रतिशत, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में लगभग अट्ठारह प्रतिशत, आयात में छः और निर्यात में बारह प्रतिशत का योगदान करती है। भारतीय कृषि की विशेषताएं देख लें तो भारतीय कृषि जो है अभी भी पिछड़ी अवस्था में है। आज भी किसान अवैज्ञानिक विधि से कृषि कर रहे हैं। भारत में कृषि की उत्पादकता काफ़ी कम है, यानी उत्पादकता यानी उत्पादन प्रति हेक्टेयर। और भारत में कृषि में बड़ी मात्रा में प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है, जो गरीब किसानों में गरीबी के प्रमुख कारणों में से एक है।
आज भी भारतीय कृषि में अनिश्चितता व्याप्त है। अच्छा मौसम होने पर फसल अच्छी होती है, जबकि मौसम प्रतिकूल होने पर फसल भी खराब हो जाती है। हमारे यहाँ जो कृषि है वो मौसम पर मानसून बेस्ड होती है। तो अगर मानसून टाइम से आ गया, मौसम अच्छा है तो फसल अच्छी होगी, अदरवाइज़ फसल आपकी ख़राब हो जाती है। और छोटी जोतें भी भारतीय कृषि की प्रमुख विशेषता है। भूमि सुधार कार्यक्रम, तो इसमें है स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कृषि क्षेत्र में विकास के लिए भारत सरकार ने सर्वप्रथम भूमि सुधार कार्यक्रम प्रारंभ किए। इसके द्वारा भूधारण व्यवस्था में व्याप्त वर्तमान दोषों व कमियों को दूर करने का प्रयास किया। इसके अंतर्गत जमींदारी उन्मूलन, राज्य तथा किसान के बीच प्रत्यक्ष संबंध की स्थापना, आर्थिक आकार की जोतों का गठन या निर्माण और बिखरी जोतों की चकबंदी, सुरक्षित काश्तकारी, उचित लगान की व्यवस्था, जोत की उच्चतम सीमा निर्धारण, ये सब शामिल किया गया है। इसके प्रमुख अंग हैं मध्यस्थों की समाप्ति, काश्तकारी सुधार, प्रतिपवार भूमि की अधिकतम सीमा निर्धारित करके शेष भूमि में वितरित करना और जोतों की चकबंदी करना। ठीक है, ये इसके प्रमुख अंग हैं। आगे देखते हैं, आगे इसका उद्देश्य देखते हैं। तो इसमें देखिए भूमि सुधार कार्यक्रम के क्या उद्देश्य हैं। तो भूमि सुधार कार्यक्रमों का मुख्य उद्देश्य आर्थिक दृष्टि आर्थिक दृष्टि से जोत के आकार को ठीक करना, किसान को भूमिधर बनाना और काश्तकारी प्रणाली में न्यायपूर्ण ढंग से सुधार लाना, फलस्वरूप किसानों के शोषण को समाप्त करके उन्हें विकास के लिए अभिप्रेरित करना है। ठीक, आगे है भूमि सुधार कार्यक्रम के कार्य। भूमि सुधार कार्यक्रम के कार्य देखें तो इसमें देखिए सबसे पहले है आपका कृषि का पुनर्गठन। इसके अंतर्गत कृषि भूमि का पुनर्वितरित किया जाना, अधिकतम भूधारकता निर्धारित कर अतिरिक्त भूमि भूमिहीनों में बांट दी गई। फिर आता है मध्यस्थों का उन्मूलन, जमींदारी या उस जैसी सभी व्यवस्थाओं को समाप्त कर दिया गया और भूमि के संबंध में सरकार को सीधे, सरकार और किसान जो है सीधे सरकार से संपर्क कर सकते थे। फिर है काश्तकारी सुधार, तो इसके अंतर्गत लगान का नियमन किया गया, काश्त अधिकारों को संरक्षित किया गया तथा काश्तकारों की भूमि का मालिकाना हक दिलाया गया। ठीक है, काश्तकारों को भूमि का मालिकाना हक मिला। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.